नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पी के आर्या आज स्वागत करता हूं अपने चैनल में। और आज हम बात कर रहे हैं तुलसी पर। तुलसी के औषधीय गुणों के बारे में आप सभी लोग जानते हैं और तुलसी का उपयोग भी सभी लोग करते ही रहते हैं छोटी मोटी समस्याओं में, तो उसी के बारे में विस्तार विस्तार से हम बात करेंगे। तो देखिए, तुलसी को हम और नामों से भी जानते हैं, जैसे विष्णुप्रिया और शिव तुलसी और होली बेसिल के नाम से हम इनको जानते हैं। जगह जगह अलग अलग नामों से भी जाना जाता है इसको। और तुलसी हमारी बहुत ही और बेहद ही उपयोगी दवा है। आप घरेलू घर, सबके घरों में गमलों में तुलसी पाई जाती है। मैक्सिमम लोग इसको घरों में लगा के रखते हैं, उसकी देखभाल करते हैं। और आ, हमारे कल्चर में, हिंदू कल्चर में इसकी पूजा भी की जाती है। और पूजा करने के पीछे विशेष वजह यही है कि उसके जो औषधीय गुण हैं वो काफ़ी लाभकारी होते हैं और हमारी मानव जाति के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो तुलसी को हम आज होम्योपैथिक रूप में किस तरह से कौन सी दवाई आती है और किस तरह से इसका उपयोग करते हैं, किस किस रोगों में इसको दिया जाता है, इस बारे में बात करते हैं। तो होम्योपैथिक में मेडिसिन है जिसका नाम है ocimum sanctum. ये तुलसी के ही वृक्ष से बनाई जाने वाली होम्योपैथिक दवा है और इसके पूरे प्लांट को लेकर एक लुगदी बनाई जाती है। पहले स्वच्छ किया जाता है, स्वच्छ करने के बाद में इसकी इसको कूट कर पीस कर एक पेस्ट तैयार किया जाता है। इस पेस्ट को फिर एक डिस्पेंसिंग अल्कोहल के साथ मिक्स करके इसको बनाया जाता है, जो जानी मानी और बेस्ट कंपनियों के बहुत अर्क, एक तरह से आप इसको समझिए अर्क के रूप में इसको बनाया जाता है। इसके पावरफुल मेडिसिन भी आती हैं जिसको पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस से, जो homoeopathy का मेडिसिन बनाने का एक प्रोसेस है, उसके तहत इसको पावरफुल बनाने के लिए जब पोटेंटाइजेशन किया जाता है तो कई सारी पोटेंसी बन के तैयार होती हैं जो हम रोगों के लिए देते हैं, रोगों के उपचार के लिए हम देते हैं। तो उससे पहले ही जब जो अर्क तैयार होता है उस अर्क के क्या फ़ायदे होते हैं उसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। तो उस अर्क से जिस तरह से हम लोग तुलसी के पत्तों को अगर हल्की सी खांसी हो जाती है तो मुंह में डाल के चबाते हैं, उससे काफ़ी रिलीफ होता है। गले में खराश हो, बच्चों को खांसी हो तो उनके लिए चाय में तुलसी के पत्ते डालकर उसको बनाया जाता है। इसी तरीके से हम उस अर्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि किन किन रोगों में इसको दिया जाना चाहिए। तो सबसे पहले आ, हम जिस तरह सर्दी का मौसम होता है उसमें आए दिन लोगों को खांसी है, जुकाम है, गले में प्रॉब्लम है, नाक बंद हो जाना, आँख से नाक से पानी आना, इन केसों में उस तुलसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, हम ocimum sanctum का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसे कभी-कभी कुछ लोगों को भूलने की बीमारी होती है कि कोई चीज़ उनको याद नहीं रहती, स्टूडेंट हैं जो पढ़ते हैं और पढ़ाई करते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन वो ज़्यादातर चीज़ें भूल जाते हैं, तो उनके लिए भी ocimum sanctum बहुत अच्छी दवा है। वो एक तरीके से इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद उनको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। और साथ में आपके डाइजेशन ठीक नहीं है, अगर अगर आपका पाचन तंत्र ठीक नहीं है तो उसको ठीक करने के लिए भी ocimum sanctum बहुत ही लाभकारी होती है। साथ ही में हमको अच्छा नहीं लगता, चिड़चिड़ापन होता है, किसी चीज़ में मन नहीं लगता, हम लोग हम अकेले रहना पसंद करते हैं, किसी से बात करने की इच्छा नहीं होती, मन उदास रहता है, इन केसों के लिए भी ocimum sanctum बहुत अच्छी दवा है। इसका सेवन कर सकते हैं, इसका अच्छे से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इस दवा का हम सेवन सर दर्द, जिस तरह से सर में दर्द होता है, सो के उठे तो सर दर्द होना शुरू हो जाता है, कुछ लोग देखते हैं कि कपड़ा बांधने से उनको आराम मिल जाता है, इस तरह का अगर सर दर्द है तो आप ocimum sanctum को इस्तेमाल करिए, आपके सर दर्द में बहुत जल्दी ही आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आपका पेट में जैसे ठंडियों के मौसम में पेचिस हो जाती है, पेचिस मतलब आपके टॉयलेट स्टूल में लेट्रिन के साथ में ब्लड आना शुरू हो जाता है और एक तरह का म्यूकस डिस्चार्ज होता है और पेट में ऐंठन होती है और हर बार मरोड़ के साथ ही आपको टॉयलेट जाना पड़ता है और थोड़ा सा ही स्टूल आता है और उसके बाद फिर वो आराम मिल जाता है और जैसे ही आप आते हैं आपको आधा घंटे एक घंटे के बाद फिर से ऐसा ही महसूस होता है और पेट में अजीब सी मरोड़ उत्पन्न होती है। उन केसों के लिए भी ocimum sanctum बहुत अच्छी दवा है, आप उसका इस्तेमाल करें, उसका सेवन करें और अपने इस तरह की समस्याओं का आप उपचार करा सकते हैं घर पर ही। तो उसके लिए मैं बता दूं, होम्योपैथिक दवाओं में ये जो अर्क है वो ocimum sanctum बहुत अच्छी अच्छी कंपनियां हैं जिसमें एस बी एल है, विलियम शॉबी की कंपनी है। ये कंपनियां आपको बहुत ही अच्छा क्वालिटी का प्रोडक्ट देते हैं क्योंकि वो आपको मेडिसिन मेडिसिनल प्रॉपर्टी जो बहुत अच्छी होती है, अच्छी क्वालिटी के होते हैं, उन्हीं पौधों को इस्तेमाल करते हैं, साथ में अच्छी क्वालिटी का ही अल्कोहल इस्तेमाल करते हैं जो डिस्पेंसिंग अल्कोहल होता है। किसी तरह का कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होता, वो अल्कोहल एकदम न्यूट्रल होता है, उसमें किसी भी तरह की कोई भी प्रॉपर्टी नहीं होती जो दूसरी मेडिसिन को इफ़ेक्ट कर सके और आपके शरीर को किसी तरह का इफ़ेक्ट कर सके। कभी-कभी किसी के मन में धारणा होती है कि इसमें भी अल्कोहल होता है, किसी तरह का हमारी बॉडी में वो भी साइड इफेक्ट कर सकता है, तो ये धारणा बिल्कुल एक भ्रम है। वो अल्कोहल की पहले तो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं होती और जाती भी है तो वो पूरी तरह से न्यूट्रल होता है, यानी किसी भी तरह से वो आपको हानि नहीं पहुंचाता। और होम्योपैथिक दवाओं का आप सभी जानते हैं कि किसी भी तरह का इनमें दुष्प्रभाव नहीं पाया जाता, यानी आपको साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल नहीं मिलते हैं। और उपयोगिता तो आप जानते हैं बहुत अच्छी उपयोगिता है। तो ocimum sanctum का उपयोग और सेवन कैसे करें इसकी विधि मैं बता देता हूँ।
आप ocimum sanctum की आप 30 एम एल की बोतल और बहुत ही सस्ते रेट में भी मिल जाता है। ये लगभग सौ रुपये का आपको मार्केट में मिल जाता है। एस बी एल का ocimum sanctum 30 एम एल की वायल मिलती है, पूरा अर्क बना हुआ है। मार्केट में और भी आते हैं अर्क जो काफ़ी महंगे भी हैं, लेकिन होम्योपैथिक जो अर्क है वो आपको सस्ता यानी सौ रुपये का लगभग मिल जाता है और सौ रुपये से कम के ही रेट में भी मिल सकता है। तो सेवन कैसे करना है आपको? सेवन आपको हल्का सा एक चौथाई गुनगुना कप पानी लेना है, उसमें 10 से 15 बूंद लेनी है अगर आप एडल्ट हैं। अगर आप ओल्ड एज हैं तब भी 10 से 15 या 20 बूंद भी ले सकते हैं दिन में दो बार। अगर आप बच्चे हैं, छोटे बच्चों को देना चाहते हैं तो उसको आप 5 से 10 बूंद गुनगुने एक चौथाई कप पानी के साथ में दिन में दो बार उसका सेवन कर सकते हैं। बेझिझक बिना किसी परेशानी के इसको आप पी सकते हैं। आपको इसके फ़ायदे कुछ ही दिनों में मिलना शुरू हो जाते हैं। बहुत ही अच्छी दवा है, आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। ये इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करती है, ये आपको सही तरीके से हर बॉडी को पूरा क्योर करती है, जिससे आपके अंदर की जो समस्याएं हैं वो दूर हों। ठीक है, तो आज हम इतना ही था। आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बगल में बेल आइकन भी है उसको भी क्लिक कर लें, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो लगातार लाता रहता हूँ। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को शेयर भी करें। Thank you.